सो गाइज, अगर आप Facebook ka password भूल गए हैं, अगर उसको पता करना चाहते हैं, या फिर अगर आपका फेसबुक का कोई पुराना अकाउंट है जिसका आप आईडी पासवर्ड दोनों भूल गए हैं, या फिर कोई ऐसा फेसबुक अकाउंट जो कि आपके मोबाइल में ऑलरेडी लॉगिन है, अगर उसका आप पासवर्ड भूल गए हैं, अगर उसको आप पता करना चाहते हैं, तो आज का ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। उसके लिए आ चुका हूं मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। मोबाइल के स्क्रीन पर आने के बाद सबसे पहले आपको अपने सेटिंग वाले ऑप्शन में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्लाइड करना है। नीचे स्लाइड करने के बाद यहां पर देखिए आपको एक गूगल का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो सिंपली गूगल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। गूगल वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहां पर मैनेज योर अकाउंट का आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, या फिर अगर आपके मोबाइल के सेटिंग में आपको गूगल का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है तो सिंपली आपको गूगल क्रोम पर चले जाना है। गूगल क्रोम पर जाने के बाद यहां पर आपको कुछ भी लिखकर सर्च कर देना है, जी ए बी। अगर कुछ भी लिखकर सर्च कीजिएगा तो यहां पर देखिए उसके साइड वाले कॉर्नर में यहां पर आपको अपना मेल आईडी का फोटो देखने को मिल रहा होगा, तो सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहां पर जो भी आपका प्राइमरी मेल है जिससे आप हर चीज को एक्सेस करते हो, यहां पर उसको लॉगिन कर लेना है। उसको लॉगिन करने के बाद आपके सामने मैनेज योर गूगल अकाउंट का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो simply manage your Google account पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप मैनेज योर गूगल अकाउंट पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आपको इधर से इधर से थोड़ा सा बगल में स्लाइड कीजिएगा तो यहाँ पर देखिए डेटा एंड प्राइवेसी के जस्ट बगल में आपको एक सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो सिंपली सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे टैप कर लीजिएगा। जैसे ही आप सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, अब आपको कुछ नहीं करना, एकदम आंख मूंद के सबसे नीचे एकदम चले जाना है, एकदम नीचे चले जाना है। और जैसे ही एकदम नीचे जाइएगा तो यहाँ पर आपको पासवर्ड मैनेजर, यहाँ पर देख सकते हैं पासवर्ड मैनेजर का आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो सिंपली पासवर्ड मैनेजर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप पासवर्ड मैनेजर वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा, यहां पर आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहां से अगर आप अपने Facebook ka password pata करना चाहते हैं तो फेसबुक पर क्लिक कर दीजिए, और जैसे ही फेसबुक पर क्लिक कीजिएगा यहां पर आपको कंटिन्यू करने के लिए बोलेगा, तो सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने आपका मोबाइल का लॉक स्क्रीन मांगेगा या फिर आपका फिंगरप्रिंट मांगेगा। तो यहां से आप अपने मोबाइल का लॉक स्क्रीन डाल दीजिएगा। तो देख सकते हैं जैसे ही लॉक स्क्रीन डालिएगा यहां से आपका अकाउंट जितना भी फेसबुक अकाउंट और पासवर्ड है सारा अकाउंट देख सकते हैं भैया कितने सारे अकाउंट को लॉगिन किया है। और जैसे ही यहां पर देखिए आपको आंख वाला एक आइकॉन देखने को मिल रहा होगा, अगर जैसे ही आंख वाला आइकन पे क्लिक कीजिएगा तो यहां से आपका पासवर्ड शो करने लगेगा। तो यहां से देख सकते हैं जिस भी अकाउंट का आप पासवर्ड पता करना चाहते हैं हर चीज यहां पर आपके सामने आ जाएगा। अगर आप अपने इंस्टाग्राम का पासवर्ड पता करना चाहते हैं तो यहां पर आपको इंस्टाग्राम वाले ऑप्शन पे टैप कर लेना है, और इंस्टाग्राम वाले ऑप्शन पे टैप करने के बाद यहां पर देखिए आपका आईडी और पासवर्ड दोनों शो करने लगा। अगर कुछ और का पासवर्ड पता करना चाहते हैं, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, क्रिएटर स्टूडियो, हर चीज का यहां से आप आईडी और पासवर्ड, ये केवल आईडी नहीं, आईडी और पासवर्ड दोनों चीज को क्रिएटर स्टूडियो पे मैंने क्लिक किया तो इसका भी मैं आईडी पासवर्ड पता कर सकता हूं। मतलब आपको जिस भी चीज का Facebook ka password pata करना है तो यहां से आप फेसबुक का पासवर्ड, इंस्टाग्राम का पासवर्ड, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, हर चीज का आईडी और पासवर्ड दोनों चीजों को आप यहां से पता कर सकते हैं। अगर इस वीडियो का किसी को भी जरूरत है उसका लिंक आप इस वीडियो का शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, एक प्यारा सा कमेंट तो जरूर करें। अगर आपने यहां तक वीडियो देखा आपका बहुत बहुत धन्यवाद।